कि नमस्कार आप देख रहें सबर्च धूम धाम से मना सम्राठा सोक धूम विज्वय दस्मी महापर्व सिद्धार्त इत्वा भार्ति बॉद्ध महासभा के तत्वावा धान में शुक्तवार को कश्डी में सम्राटा स्योग धम विजदस्मी महापरवपर विश्वसान के कि लिए जुलू सुभा यात्रा निकाला कर निकाल करके बुद्ध धर्म की अमार्श पर्चरमी के संपल प भजे धम प्रचार वाविश्वसान के लिए ग्राम कित्रा मुर्गी हुआ से शुरुवाच की गई जो तहस्ति शुक्र की विभी मिस्थानों से महिला पुरुष बश्व के साथ फैडल दो पहिया शर्पहिया वान की लबी कतार से पंच्छु जंदों के साथ जगतने सब्सक्राइब करके बुद्ध्य सोसाइटी आफ इंडिया के जिलाद है जनपत सिध्धार तंगर कारिक्रम का उद्देश 14 अक्टूबर 1956 बिजे धम दस्मी के दिन नागपुर में बाबा साथ डाक्टर बियार अरंबेदकर ने पांच लाख हवनियाईयों के साथ बहुत धम को ग्रहन किया इसी दिन महान समराट असोक ने भी कौर के महीने की बिजे धम दस्मी को उन्होंने भी बहुत धम को सविकार किया उद्देश की बात आप करते हैं उद्देश यह है कि बाबा साथ डाक्टर बेदकर ने कहा था कि जिस दिन दी बुद्दी सोसाइटी आफ इंडिया का सव साल पूरा हो जाएगा यह देश भारत बहुत में हो जाएगा हम लोगों जैसा कोई धर्म नहीं है इस धर्म में अहिंसा और इसके बाद में जो इसकी पंच सील है अगर पंच सील पर चलने वाला इस देश का कोई भी विखती हो वह हमेशा सुखी संपन्न और सम्रिद्ध होगा मैं 2000 से इस तासील में तासील अधिश था और तभी से मैं मनाने का काम किया दिबुद्धि सोसाइटी आप इंडिया के फाउंडर बाबा साफ डाक्टर वियारंबेटकर उनकी पुत्रवधू मीरा ताई जी ने निर्देश लिया कि हमेशा कि आप लोग जब मैं तासील में तो उन्होंने का विजय धमदस्मी आप मनाने का काम करें इसमें बाबा साफ डाक्टर वियारंबेटकर और महान समराटा सोग दोनों की धमदीख्षा दिवस मनाई जाती है और दोनों के हम लोग साथ लिकर के और मनाने का काम करते हैं एक कईस वरसों से कारक्रम मैं चल आरा हूं आरा हूं आरा हूं